आज हम सीखेंगे quick and easy til का Ladoo. आज हम सीखेंगे quick and easy til ki ladoo. उसके लिए मैंने 250 ग्राम तिल लिया, उसका बराबर का 250 ग्राम का पतंजलि गुड़ का पाउडर लिया। एक कढ़ाई गरम रखना है और उसमें तिल डाल के धीमी आंच पर भूनना चाहिए। तिल अच्छे से भून लेना है, उससे कच्चापन पूरा चले जाना है तिल का, तभी लड्डू स्वादिष्ट बनेगा। भूनते भूनते तिल का कलर चेंज हो रहा है। देखिए, तिल भूनने के बाद चट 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 करके तिल का आवाज़ आता है। आपको पूरा कलर चेंज होना है तिल का। मैंने सफ़ेद तिल लिया, आप चाहिए तो काला तिल भी ले सकते हैं। हमारा तिल अच्छे से भुना गया है। देखिए, तिल का कलर एकदम बदल गया। तब हम स्टोव ऑफ कर लेना है और तिल को ठंडा करना है। तिल अच्छे से ठंडा हो गया। अभी मिक्सी जार में मैं तिल निकाल दी हूँ। मिक्सी जार में मैं तिल के साथ साथ गुड़ भी डाल दिया। एक बार मिक्सी चलाना चाहिए। इसमें 2 चम्मच मैंने घी डाला। देखिए, अच्छे से लड्डू बन रहा है। छोटा छोटा बनाना चाहिए। తక్కువ నెయ్యితో ఎంతో రుచికరమైన నువ్వుల లడ్డూలు రెడీ। कम घी और कम टाइम से तिल का लड्डू कितने इजी से बन गया, देखा आपने। आप भी बनाइए और आपका बच्चा।